हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो लेक्चर में। और देखिए आगे बढ़ने से पहले अगर हम पिछली क्लास की बात करें तो देखिए पिछली क्लास में हमने एक आर्टिकल देखा था और देखिए उसके अकॉर्डिंग एक बॉडी पर तीन फोर्स एक्टिव रहते हैं और बॉडी इक्विलिब्रियम कंडीशन में होती है, साम्यावस्था की स्थिति में। तो ऐसी कंडीशन में वो तीनों फोर्स एक ही पॉइंट पर मिलते हैं या फिर वो पैरेलल होते हैं। तो देखिए बिल्कुल आसान सा कॉन्सेप्ट था। सपोज कीजिए ये कोई बॉडी है और इस बॉडी पर तीन फोर्स एक्टिव है। ये तीन बल F1, F2, F3 यहाँ पर क्रियाशील है और ये जो बॉडी है ये साम्यावस्था में है। तो ऐसी कंडीशन में ये तीनों बल एक ही बिंदु पर मिलेंगे या फिर तीनों समांतर होंगे। तीनों बल समांतर होने का क्या मतलब है? तीनों बलों की जो क्रिया रेखाएं हैं, लाइन ऑफ एक्शन, वो पैरेलल होगी, समांतर होगी। तो देखिए पिछले वीडियो में ये आर्टिकल हमने देखा था और देखिए यहाँ पर जो भी क्वेश्चन हम सोल्व करेंगे, जो भी एग्जाम्पल हम सोल्व करेंगे उसमें हम इसी पॉइंट पर हम डिस्कस करेंगे और उन एग्जाम्पल्स में देखिए यही दिया जाएगा, एक बॉडी है जिस पर तीन फोर्स एक्टिव हैं, तीन बल क्रियाशील है। तो यहाँ पर देखिए तीन बलों के अंतर्गत हमें साम्यावस्था की स्थिति पर हमें फोकस करना है। तो यहाँ पर ऐसी कंडीशन में देखिए हम उस क्वेश्चन को सोल्व करते समय देखिए बहुत सारे जो रूल हैं वो भी हम अप्लाई करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जब एक बॉडी पर तीन बल क्रियाशील होते हैं तो ऐसी कंडीशन में यहाँ पर देखिए हम एक आघूर्ण नियम का भी प्रयोग करते हैं, मोमेंट थ्योरम, और उसके बाद देखिए एक बल त्रिभुज नियम होता है और एक लामी प्रमेय होती है और इसके अलावा देखिए एक m-n theorem भी होती है। तो ये बात आप नोट कीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हम देख रहे हैं यहाँ पर। लिखिए आप, जब किसी पिंड पर क्रियाशील तीन बल उसे साम्यावस्था में रखते हैं तो हम निम्न नियमों का पालन करते हैं।
तो देखिए यहाँ पर जब भी ऐसी कंडीशन आ जाए, एक बॉडी पर तीन force एक्टिव हैं और बॉडी इक्विलिब्रियम कंडीशन में है, तो ऐसी कंडीशन में यहाँ पर देखिए कुछ रूल हैं, कुछ कॉन्सेप्ट है जिन्हें हमें यूज करना है जब भी हम कोई क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो देखिए इस कंडीशन में, और एक आर्टिकल मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, वो तो ध्यान रखना ही है। एक बॉडी पर जब तीन force एक्टिव होते हैं, बॉडी इक्विलिब्रियम में होती है, साम्यावस्था की स्थिति में होती है, ऐसी कंडीशन में तीनों force एक ही पॉइंट पे मिलते हैं या फिर वो पैरेलल होते हैं। एक बात आपको ध्यान रखनी है। उसके अलावा इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस आते हैं तीन बलों की साम्यावस्था के अंतर्गत बॉडी जो भी है, तो इस तरह के क्वेश्चंस में देखिए यहाँ पर हम ये वाले कॉन्सेप्ट भी यूज करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे, देखिए आघूर्ण प्रमेय, थ्योरम ऑफ मोमेंट। एक यहाँ पर हम देखेंगे बल त्रिभुज नियम, ट्रायंगुलर लॉ ऑफ फोर्सेस। तो देखिए एक बॉडी पर जब तीन बल क्रियाशील होते हैं और उसको साम्यावस्था में रखते हैं, तो ऐसी स्थिति में हमें ये यूज करना है, ये वाले कॉन्सेप्ट हमें यूज करना है। और देखिए इसके अलावा एक और हम देखेंगे लामी प्रमेय। और देखिए यहाँ पर हमें एक m-n theorem भी देखनी है, और ये जो m-n theorem होती है ये ट्राइंगल से रिलेटेड होती है। और देखिए सभी को हमें प्रूफ भी करना है। तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर जब भी कोई बॉडी तीन बलों के अंतर्गत साम्यावस्था में होती है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में होती है, तो ऐसी कंडीशन में हमें इन कॉन्सेप्ट का हमें यूज करना होगा। जब भी हम कोई क्वेश्चन सोल्व करेंगे, किसी प्रॉब्लम्स को हम सोल्व करेंगे, तो वहाँ पर देखिए ये कॉन्सेप्ट हमें अप्लाई करने पड़ेंगे और साथ में उस बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा जो पिछले आर्टिकल में हमने देखा था। तो देखिए यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
और आने वाले जितने भी क्वेश्चंस हैं इन कॉन्सेप्ट से ही देखिए हम उन्हें कंप्लीट करेंगे, उन्हें सोल्व करेंगे। तो देखिए यहाँ पर step by step one by one हम एक एक थ्योरम को समझते हैं। और देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे मोमेंट, थ्योरम ऑफ मोमेंट, आघूर्ण प्रमेय। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले आप लिखें आघूर्ण प्रमेय, थ्योरम ऑफ Moments। तो देखिए यहाँ पर ये आघूर्ण प्रमेय होती क्या है, पहले हम इस आघूर्ण प्रमेय को समझ लेते हैं। देखिए ये कोई बॉडी है और इस बॉडी पर बहुत सारे फोर्सेस एक्टिव हैं, कितने ही हो सकते हैं ये। ऐसे देखिए बहुत सारे फोर्सेस इस बॉडी पर एक्टिव है, बहुत सारे बल क्रियाशील हैं। अब देखिए अगर बहुत सारे बल क्रियाशील हैं तो इनका परिणामी बल भी होगा। सपोज कीजिए इनका परिणामी बल रिजल्टेंट फोर्स क्या है, आर है। यहां पर देखिए इन सभी बलों का मोमेंट हम निकालें, जितने भी बल क्रियाशील हैं सभी बलों का हम आघूर्ण निकालें। तो देखिए यहां पर F1 का आघूर्ण प्लस F2 का आघूर्ण प्लस F3 का आघूर्ण, जितने भी फोर्स हैं सभी का मोमेंट निकाल लीजिए और उन्हें आपस में जोड़ दीजिए, ऐड कर लीजिए। तो ये कहलाता है देखिए एल्जेब्रिक सम, बीजीय योग। क्या कहलाता है ये? बीजीय योग, एल्जेब्रिक सम। तो यहाँ पर देखिए जितने भी बल क्रियाशील है समस्त बलों का आघूर्ण निकालें, उनको आपस में ऐड करें, तो वो कहलाता है <clears throat> आघूर्णों का बीजीय योग। और ये जो बीजीय योग है ये किसके बराबर होगा? Moment of resultant force R के आघूर्ण के बराबर। तो देखिए निकाय पर क्रियाशील समस्त बलों के आघूर्णों का बीजीय योग उस बलों के परिणामी बल के आघूर्ण के बराबर होता है। तो एक तरफ तो आप परिणामी बल का आघूर्ण निकाल लीजिए या समस्त बलों का आघूर्ण निकाल लीजिए और उनका बीजीय योग कर लीजिए। तो सभी बलों के आघूर्णों का बीजीय योग किसके बराबर होगा? परिणामी के आघूर्ण के बराबर। तो यही है देखिए आघूर्ण प्रमेय। चलिए यहाँ पर इसे ही हम शब्दों में लिखेंगे। लिखें आप, निकाय पर क्रियाशील सभी बलों का किसी बिंदु के सापेक्ष। और देखिए जब भी हम आघूर्ण निकालते हैं तो किसी बिंदु के सापेक्ष, किसी पॉइंट के रेस्पेक्ट में हम बात करते हैं, मोमेंट about this point या दैट पॉइंट जो भी है। तो यहाँ पर देखिए मोमेंट के लिए एक फिक्स्ड पॉइंट हमें लेना पड़ता है, इसलिए हम यहाँ पर किसी बिंदु के सापेक्ष ये हम बात करेंगे। तो देखिए किसी बिंदु के सापेक्ष सभी बलों के सभी बलों के आघूर्णों का बीजीय योग किसके बराबर होगा? परिणामी बल के आघूर्ण के बराबर। तो देखिए यही है आघूर्ण प्रमेय। तो देखिए थ्योरम ऑफ मोमेंट्स इसी को कहते हैं, सभी बलों का जो सभी बलों के जो आघूर्ण है किसी बिंदु के सापेक्ष। तो यहाँ पर एक पॉइंट हम फिक्स करेंगे सबसे पहले, है ना, उसको हम जो भी बॉडी है उसके किसी भी पार्ट में हम एक पॉइंट फिक्स करेंगे, फिर एक्स एक्सिस की डायरेक्शन और एक वाई एक्सिस की डायरेक्शन हम लेंगे और वहाँ पर फिर रोटेशन भी हम देखेंगे। तो आघूर्ण किस तरह से निकालते हैं, जी हम किस तरह से कैलकुलेट करते हैं, आर और जी को कैलकुलेट करना मैं बता चुका हूँ। आर को हम इस तरह से कैलकुलेट करते हैं, R X square R Y square, और ये होता है मोमेंट about ओरिजिन। एक पॉइंट को आप फिक्स कर लीजिए, उसे मूल बिंदु मान लीजिए और फिर कोऑर्डिनेट एक्सिस बना लीजिए एक्स वाई एक्सिस, और फिर देखिए आर एक्स आर वाई मिलेगा और इस तरह से जी भी हम निकालेंगे। जितने भी फोर्स एक्टिव हैं सभी बलों का हम, है ना, बल इंटू बल की क्रिया रेखा पर डाले गए लंब की लंबाई, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर लेंथ। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हम जी को कैलकुलेट कर लेते हैं। तो आप परिणामी बल रिजल्टेंट फोर्स का आघूर्ण निकाल लीजिए और सभी बलों के आघूर्णों का बीजी योग निकाल लीजिए, ये बराबर होगा algebraic sum of all forces. देखिए algebraic sum of moments of all forces किसके इक्वल होगा?
moment of resultant. देखिए बहुत आसान सी थ्योरम है और जब ये थ्योरम देखिए दो force के लिए होती है तो उसे हम Varignon's theorem भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए एक जनरल थ्योरम है। तो देखिए यहाँ पर सभी बलों के आघूर्णों का बीजीय योग परिणामी बल के आघूर्ण के बराबर होता है। और जब ये देखिए दो बलों के लिए होती है फॉर टू फोर्सेस, तो देखिए दो बलों की जब बात की जाती है तो दो बलों के लिए ये थ्योरम क्या कहलाती है, देखिए Varignon's प्रमेय। तो यहाँ पर देखिए Varignon's theorem की अगर हम बात करें तो उसकी क्या डेफिनेशन होगी, निकाय पर क्रियाशील दो बलों का किसी बिंदु के सापेक्ष आघूर्णों का बीजीय योग। केवल यहाँ पर सभी बलों की जगह क्या आ जाएंगे, देखिए दो बल। तो देखिए Varignon's ने देखिए दो बलों के लिए ये थ्योरम दी, लेकिन हम इसको जनरलाइज भी कर सकते हैं। ये जो थ्योरम है देखिए बहुत सारे बलों के लिए भी लागू होती है। तो यहाँ पर देखिए बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है और देखिए ये सीधे हम किसी भी क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे जहाँ रिक्वायरमेंट होगी। देखिए जहाँ रिक्वायरमेंट होती है वहीं पर हम कॉन्सेप्ट का यूज करते हैं। कॉन्सेप्ट तो बहुत सारे होते हैं, क्वेश्चन की कंडीशन पे डिपेंड करेगा कि वहाँ हमें कौन सा कॉन्सेप्ट यूज करना है। तो ये सिंपल सी थ्योरम थी, इसे आप नोट कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया था, एक बॉडी पर जब तीन बल क्रियाशील होते हैं और वो बॉडी साम्यावस्था में होती है इक्विलिब्रियम कंडीशन में, तो तीनों बल क्या होते हैं, एक ही बिंदु पर मिलते हैं या फिर तीनों बल समांतर होते हैं। ये कॉन्सेप्ट तो आपको ध्यान रखना ही है और साथ में देखिए ये कॉन्सेप्ट भी ध्यान रखना पड़ेगा। एक बॉडी पर जब तीन बल क्रियाशील होते हैं तो वो साम्यावस्था में होते हैं, तो ऐसी कंडीशन में हम इन कॉन्सेप्ट का हम यूज करेंगे। हालांकि देखिए ये बल त्रिभुज नियम, लामी प्रमेय और m-n theorem, यहाँ पर देखिए ये दोनों कॉन्सेप्ट ये तीन बलों के लिए होते हैं। जब तीन force एक्टिव होते हैं तो ये दोनों केवल तीन force के लिए ही होते हैं। m-n theorem एक सिंपल सा एक ज्योमेट्रिकल थ्योरम है, एक ट्राइंगल से रिलेटेड एक रिलेशन है, तो ये भी हम यूज करेंगे। बाकी ये दोनों केवल तीन force के लिए ही होते हैं। और आघूर्ण प्रमेय देखिए एक से ज़्यादा, तीन से ज़्यादा force होते हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वैसे मैंने ये थ्योरम ऑफ मोमेंट बता दी है, कितने ही force हो सकते हैं और सभी बलों का जो एल्जेब्रिक सम है मोमेंट्स का, आघूर्णों का बीजीय वो परिणामी के आघूर्ण के बराबर होता है। चलिए आगे हम बढ़ें।
अब हम यहाँ पर बात करेंगे, देखिए हमने इसके बाद क्या देखा था, देखिए बल त्रिभुज नियम, लिखें आप बल त्रिभुज नियम, ट्रायंगुलर लॉ ऑफ फोर्सेज। तो देखिए ये वाला हमें कॉन्सेप्ट हम समझना है, बल त्रिभुज नियम होता क्या है। देखिए यहाँ पर इसको पहले हम समझ लेते हैं डायग्राम के आधार पर। देखिए ये कोई ट्रायंगल है, तो देखिए ये एक त्रिभुज है ट्रायंगल, और इस त्रिभुज के देखिए इस त्रिभुज की तीन भुजाएं हैं, तीन साइड हैं, और देखिए तीन बल यहाँ पर इस त्रिभुज की भुजाओं के अनुदिश क्रियाशील हैं और परिमाण और दिशा में। देखिए परिमाण दिशा, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन में इसकी साइड्स के अलोंग हम लेंगे तीन फोर्स, और मैग्नीट्यूड साइड परिमाण और दिशा, इसका क्या मतलब है देखिए मैं पहले भी बता चुका हूं जब मैंने आपको ट्रायंगुलर लॉ समझाया था, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन में हम त्रिभुज की ये तीनों साइड्स के अलोंग हम यहाँ पर तीन फोर्सेज लेंगे। तो अगर हम तीन फोर्सेज इस तरह से ले सकते हैं तो फिर वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में होते हैं, साम्य अवस्था की स्थिति में होते हैं। और यही देखिए ट्रायंगुलर लॉ है, है ना, बलों का त्रिभुज नियम है। तो बलों का त्रिभुज नियम बिल्कुल आसान है, जब तीन बल किसी त्रिभुज की भुजाओं के अनुदिश परिमाण व दिशा में लिए जा सकें तो ऐसी कंडीशन में वो तीनों बल क्या होते हैं, साम्य अवस्था की स्थिति में होते हैं। इस बात को देखिए अभी हम प्रूफ भी करेंगे और इसका जो मैथमेटिकल रिजल्ट है, जो भी मैथमेटिकल आउटपुट है उसे भी हम ध्यान रखेंगे और उसका सीधे सीधे क्वेश्चन में हम अप्लाई करेंगे। तो चलिए यहाँ पर एक ट्राइंगल हम ले लेते हैं, ये है ट्राइंगल ए बी सी, और यहाँ पर देखिए तीन फोर्स हम ले रहे हैं, एक ले रहे हैं पी, एक ले रहे हैं क्यू और एक फोर्स हमने ले लिया है आर। ये आर रिजल्टेंट नहीं है, आर कोई सा भी एक फोर्स है। तो देखिए यहाँ पर जब तीन बल त्रिभुज की भुजाओं के अनुदिश क्रमागत परिमाण व दिशा में व्यक्त किए जा सकें तो फिर वो तीनों बल किस में होते हैं, साम्य अवस्था की स्थिति में होते हैं, इक्विलिब्रियम कंडीशन में होते हैं। यहाँ से देखिए अगर हम वेक्टर फॉर्म की बात करें तो पी वेक्टर क्या होगा, A B vector, Q vector क्या होगा, बी सी वेक्टर, और अगर हम आर वेक्टर की बात करें तो वो होगा सी ए वेक्टर। हालांकि क्वेश्चन तो सीधे मैग्नीट्यूड में मिलेंगे, हमें परिमाण में मिलेंगे, यहाँ आपको मैग्नीट्यूड दिया जाएगा, वेक्टर फॉर्म हमें यहाँ पर यूज नहीं करना है, लेकिन हम समझ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले इसका स्टेटमेंट लिखिए, यदि तीन बल परिमाण व दिशा में किसी त्रिभुज की क्रमागत भुजाओं द्वारा निरूपित किए जाते हैं तो वे तीनों बल क्या होंगे, इक्विलिब्रियम कंडीशन में होंगे, तो वे तीनों बल साम्यावस्था में होंगे। तो देखिए यहाँ पर परिमाण व दिशा में, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन में इस ट्रायंगल की देखिए ये जो लगातार जो साइड है कंटिन्यूअस, ए से बी, बी से सी और सी से ए, तो यहाँ पर देखिए तीनों बल मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन में इस ट्रायंगल की साइड्स के अलोंग लिए गए हैं। तो यहाँ पर ये बात आपको ध्यान रखनी है। और इसका मतलब क्या होता है, देखिए परिमाण व दिशा में पी की दिशा जो है वो ए से बी की ओर है और पी का जो मैग्नीट्यूड है परिमाण वो क्या है, ए से बी की लेंथ के बराबर। तो ए से बी की जो लेंथ होगी वो इस फोर्स पी का क्या होगा, मैग्नीट्यूड परिमाण होगा। तो यहाँ पर देखिए अगर तीन तीन बल किसी त्रिभुज की भुजाओं के अनुसार अगर इस तरह से निरूपित किए जा सकें तो फिर ये तीनों बल साम्यावस्था में होते हैं, इक्विलिब्रियम कंडीशन में होते हैं। इसे हमें प्रूफ भी करना है। और देखिए इसका कन्वर्स भी हम देख सकते हैं, इसका कन्वर्स स्टेटमेंट भी ट्रू होता है। तो यहाँ पर कन्वर्स स्टेटमेंट क्या होगा, देखिए ये तीनों बल अगर साम्यावस्था में है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में है, तो ऐसी कंडीशन में इन बलों को त्रिभुज की भुजाओं के द्वारा व्यक्त किया जा सकता है, है ना। एक ही बात है, इसका कन्वर्स स्टेटमेंट भी हम देखेंगे और उसके बाद देखिए इसे हम प्रूफ भी करेंगे, हर बात का प्रूफ देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा। चलिए इसका कन्वर्स स्टेटमेंट, तो देखिए कन्वर्स स्टेटमेंट किस तरह से होगा। यदि तीन बल साम्यावस्था में होते हैं तो वे बल परिमाण व दिशा में किसी त्रिभुज की क्रमागत भुजाओं के द्वारा निरूपित किए जा सकते हैं। किसी त्रिभुज की क्रमागत भुजाओं द्वारा निरूपित किए जा सकते हैं। और देखिए यहाँ पर बिल्कुल हमने कन्वर्स स्टेटमेंट लिखा है, ये जो भी स्टेटमेंट है उसका कन्वर्स है। ये वाला स्टेटमेंट क्या है, जब तीन बल परिमाण व दिशा में त्रिभुज की भुजाओं के द्वारा क्रमागत भुजाएं, ये ध्यान रखना, ए से बी, बी से सी और सी से ए, तो तीन बल किसी त्रिभुज की क्रमागत भुजाओं द्वारा परिमाण व दिशा में निरूपित किए जा सकें तो फिर तीनों बल किसमें होते हैं, साम्यावस्था में होते हैं। कन्वर्स भी हम देख सकते हैं, तीनों बल अगर साम्यावस्था में है तो वो किसी न किसी त्रिभुज की क्रमागत भुजाओं द्वारा निरूपित किए जा सकते हैं, लेकिन परिमाण व दिशा में, इस बात का ध्यान रखना। और इसका मतलब क्या होता है ये मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पर देखिए अगर वेक्टर फॉर्म की बात करें तो देखिए पी वेक्टर किसके बराबर है, ए बी वेक्टर के, क्यू वेक्टर किसके बराबर है, बी सी वेक्टर, इसी तरह से आर वेक्टर होगा सी ए वेक्टर के बराबर। तो चलिए इसे हम प्रूफ करते हैं कि इक्विलिब्रियम कंडीशन क्यों होती है। चलिए प्रूफ करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम एक ट्राइंगल लेंगे और देखिए कितना आसान इसका प्रूफ है। हर बात का देखिए प्रूफ आपको पता होना चाहिए। मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स तब जाके देखिए सक्सेस होते हैं जब हर बात का आपको पता होना चाहिए कि इसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट है। चलिए तो यहाँ पर देखिए हमने तीन फोर्स ले लिए, ये ले लिया P और इस डायरेक्शन में हमने ले लिया Q और इस डायरेक्शन में हमने ले लिया R। और देखिए इसी तरह से लेने पड़ते हैं, है ना, continuous A B, B C and C A. तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम यहाँ सपोज करके चलेंगे, माना तीन बल P, Q तथा R चित्रानुसार अकॉर्डिंग एज डायग्राम, सीधा इस पर ढोल दीजिए आप सारी बात। चलिए तो यहाँ पर देखिए अकॉर्डिंग एज डायग्राम, तो यहाँ पर देखिए तीन बल पी क्यू आर चित्रानुसार त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं के अनुदिश, लेकिन परिमाण व दिशा में इस बात का तो ध्यान रखना ही पड़ेगा, परिमाण व दिशा में।
तो देखिए यहाँ पर कुछ छोटी छोटी बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। स्टेटमेंट तो आपको पता होना चाहिए, ये लीजिए। तो देखिए तीन बल पी क्यू आर हैं, परिमाण व दिशा में त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं के अनुदिश क्रियाशील हैं। तो तीनों फोर्स देखिए साइड के अलोंग यहाँ पर देखिए इस तरह से एक्टिव हैं, और यहाँ पर देखिए मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन के साथ, इसका मतलब क्या होता है, तो देखिए परिमाण व दिशा में मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन में साइड्स के अलोंग एक्टिव है, इसका मतलब है देखिए पी वेक्टर किसके बराबर है, ए बी वेक्टर के बराबर। अगर हम क्यू वेक्टर की बात करें तो क्यू वेक्टर किसके बराबर होगा, देखिए बी सी वेक्टर के बराबर। और यहाँ पर अगर हम आर वेक्टर की हम बात करें तो देखिए आर वेक्टर किसके बराबर होगा, यहाँ पर सी ए वेक्टर के बराबर। अब देखिए ट्रायंगुलर लॉ क्या कहता है, त्रिभुज नियम। और देखिए यहाँ पर P वेक्टर अगर ए बी वेक्टर के बराबर है तो यहाँ पर इसका जो मैग्नीट्यूड होगा P, P का मतलब क्या होता है, यहाँ पर देखिए P वेक्टर तो यहाँ पर वेक्टर होता ही है, और अगर हम इसका मैग्नीट्यूड ले लेते हैं तो उसे हम P से डिनोट करते हैं। तो ये तो हो गया देखिए मैग्नीट्यूड। तो यहाँ पर देखिए परिमाण की हम बात करते हैं तो देखिए P वेक्टर का परिमाण जो होता है मैग्नीट्यूड वो P से व्यक्त किया जाता है, और यहाँ पर ये किसके बराबर है, A से B की लेंथ के बराबर। A से B की लेंथ होगी वो P होगी, और Q किसके बराबर होगा, B से C के बराबर, और R का जो मैग्नीट्यूड होगा R वेक्टर का वो होगा। यहाँ हम वेक्टर फॉर्म की बात कर रहे हैं। इस R वेक्टर का मैग्नीट्यूड R है परिमाण, और उसकी जो मैथमेटिकल वैल्यू है वो C से A की लेंथ के बराबर होगी। कॉमन सी बात है। अब यहाँ पर देखिए हम ट्रायंगुलर लॉ अप्लाई करेंगे ना, ट्रायंगुलर लॉ ऑफ वेक्टर्स, सदिशों का त्रिभुज नियम, वो अलग है। तो देखिए, और ये बल त्रिभुज नियम अलग है, हालांकि देखिए काफी सिमिलर है। देखिए त्रिभुज नियम के अनुसार, और त्रिभुज नियम कौन सा, सदिशों का, सदिशों के त्रिभुज नियम के अनुसार।
तो देखिए यहाँ पर ट्रायंगुलर लॉ ऑफ वेक्टर्स, और देखिए शुरुआत में मैंने आपको बताया था पैरेललोग्राम लॉ क्या होता है, समांतर चतुर्भुज नियम, त्रिभुज नियम। तो देखिए ये बातें हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। और देखिए ये मैथमेटिक्स है, जब भी हम आगे बढ़ते हैं तो देखिए पिछले वीडियोस को जरूर देखें, तभी देखिए मैथमेटिक्स समझ में आएगी। तो यहाँ पर देखिए त्रिभुज नियम क्या कहता है, देखिए A B vector plus B C vector, A B vector B C vector किसके बराबर होता है, देखिए ये बी यहाँ से एलिमिनेट कर देते हैं, हटा देते हैं, तो क्या बचेगा, देखिए ए सी वेक्टर बचेगा। यही तो त्रिभुज नियम होता है वेक्टर्स के लिए, A B plus B C बराबर ए सी वेक्टर। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ A B vector plus B C vector, और देखिए यहाँ पर अगर हम इसकी डायरेक्शन चेंज कर दें, हम सी ए वेक्टर बना दें, तो यहाँ माइनस लगाना पड़ेगा, क्योंकि ए सी वेक्टर किसके इक्वल होता है, माइनस सी ए वेक्टर के। अब देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर दोनों तरफ हम प्लस कर देंगे, सी ए वेक्टर को हम प्लस करेंगे तो राइट साइड में जीरो वेक्टर आ जाएगा, क्या आ जाएगा, जीरो वेक्टर। और देखिए यहाँ थोड़ा सा स्पेस कम है तो यहीं हम मैनेज करेंगे, ये लीजिए, यही है प्रूफ। तो प्रूफ कर रहे हैं देखिए। अब यहाँ पर देखिए A B vector plus B C vector plus C A vector क्या हो जाएगा, देखिए जीरो वेक्टर। ध्यान रखना वेक्टर एडिशन एक वेक्टर होता है। यहाँ पर अगर हम ये लिखते हैं, अगर हमने यहाँ पर जीरो लिखा तो देखिए ये गलत माना जाता है। यहाँ पर देखिए जीरो वेक्टर हमें लिखना पड़ेगा, क्योंकि देखिए दो सदिशों का योग हम करते हैं तो हमें एक सदिश मिलता है, है ना, बाइनरी कॉन्सेप्ट यहाँ पर लगता है, दो सदिशों का योग भी एक सदिश होता है। तो यहाँ पर देखिए वेक्टर एडिशन वेक्टर के इक्वल ही रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर ए बी वेक्टर और यहाँ पी सी वेक्टर नहीं है, बी सी वेक्टर है। तो देखिए A B vector, B C vector, C A vector. अब देखिए यहाँ पर A B vector, B C vector, C A vector क्या है, आगे हम बढ़े, देखिए ए बी वेक्टर तो यहाँ क्या है, P vector, P vector plus Q vector plus R vector बराबर क्या है, देखिए जीरो है। यहाँ पर देखिए पी वेक्टर क्यू वेक्टर, और एक बात मैंने आपको बताई थी, जब force वेक्टर फॉर्म में होते हैं, देखिए जब बल सदिश रूप में होते हैं तो ऐसी कंडीशन में उनका जो रिजल्टेंट force होता है, जो परिणामी बल होता है, आप उन दोनों को आपस में ऐड कर दीजिए। तो देखिए यहाँ जितने भी अभी तक हमने क्वेश्चन किए उसमें वेक्टर फॉर्म नहीं थी, इसलिए दो बलों का रिजल्टेंट force हमने कैसे निकाला था, P square plus Q square plus two P Q cos alpha, हमने ऐसे निकाला था। लेकिन यहाँ पर देखिए P और Q यदि वेक्टर फॉर्म में हमें दे दिए जाएं, आई जे के की फॉर्म में हमें दे दिए जाएं, तो फिर देखिए जो R है वो R वेक्टर किस तरह से मिलेगा, देखिए P vector plus Q vector. तो ये वेक्टर फॉर्म में है, ये वेक्टर फॉर्म में नहीं है। हालांकि देखिए इसको प्रूफ करने के लिए वेक्टर के कॉन्सेप्ट भी हम यूज करते हैं, मैंने इसका प्रूफ भी आपको पहले वीडियो लेक्चर में बताया था। तो यहाँ पर देखिए वेक्टर फॉर्म में जब force दे दिए जाएं, बल दे दिए जाएं सदिश रूप में, तो उन्हें आपस में आप जोड़ दीजिए तो परिणामी बल आपको मिल जाता है। तो देखिए F one vector F two vector का जो रिजल्टेंट है, परिणामी है, वो क्या होता है, F one plus F two vector. अब देखिए यहाँ पर ये P one P vector Q vector R vector क्या है, देखिए वेक्टर फॉर्म में है। तो यहाँ पर देखिए ये टर्म किसे रिप्रेजेंट करेगी, ये टर्म यहाँ पर इन तीनों बलों के परिणामी बल को व्यक्त करेगी, रिजल्टेंट force को। तो पी क्यू आर का जो रिजल्टेंट force है वो क्या होगा, P vector plus Q vector plus R vector. तो क्या कहेंगे, पी वेक्टर क्यू वेक्टर तथा आर वेक्टर का परिणामी बल क्या है, देखिए जीरो वेक्टर के बराबर है। तो देखिए यहाँ पर देखिए तीनों force का जो रिजल्टेंट है वो जीरो है, और देखिए रिजल्टेंट जब जीरो होता है तो ऐसी कंडीशन में इक्विलिब्रियम कंडीशन होती है, साम्यावस्था की स्थिति होती है। तो इससे हम क्या कहेंगे, देखिए P Q तथा R साम्यावस्था में है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में है। और देखिए यहाँ पर साम्यावस्था की स्थिति में देखिए G भी जीरो होना चाहिए, क्या होना चाहिए, G जीरो होना चाहिए। और देखिए यहाँ पर रोटेशन क्यों नहीं होगा वो भी मैं बता देता हूँ। और यहाँ पर साइड में ये तो लिखना ही पड़ेगा, G क्या होगा यहाँ पर, जीरो होगा, क्योंकि देखिए इक्विलिब्रियम कंडीशन के लिए, साम्यावस्था के लिए आर जीरो होना चाहिए और जो एल्जेब्रिक सम है मोमेंट्स का वो भी जीरो होना चाहिए, आर और जी दोनों ही जीरो होना चाहिए। तो देखिए आर तो यहाँ पर जीरो हो गया, रिजल्टेंट force क्या हो गया जीरो, क्योंकि तीनों बलों को ऐड किया वो जीरो वेक्टर के बराबर आया। और यहाँ पर देखिए वेक्टर फॉर्म में अगर ऐसा होता है तो हम कह सकते हैं कि रिजल्टेंट क्या हो गया, देखिए जीरो, ये रिजल्टेंट force होता है।
है ना। F one vector F two vector का रिजल्टेंट दोनों को जोड़ने पे मिल जाता है। तो यहाँ पर तीनों बलों का परिणामी बल जीरो है और साथ में जी भी जीरो है। अब जी जीरो क्यों है, साइड में मैंने डायरेक्ट लिख दिया है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ जीरो क्यों है। देखिए यहाँ पर तीन फोर्स इस तरह से हैं, ये इस तरफ P है, इस तरफ Q है और इस तरफ क्या है देखिए R है। यहाँ पर देखिए तीन फोर्स अगर इस तरह से ले तो यहाँ पर G की वैल्यू जीरो होगी, जो भी आघूर्ण होगा तीनों के आघूर्णों का बीजीय योग यहाँ पर शून्य होगा। क्यों होगा, देखिए यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा दें इस तरह से, ये एक पॉइंट है, आर इस तरफ है तो हम इस आर को हम इस तरफ बढ़ा देते हैं, ठीक है। ये पॉइंट हमने फिक्स कर लिया है ए बी सी, सपोज कीजिए ये पॉइंट सी है। अब देखिए ये पॉइंट सी है, देखिए सी से इस तरफ क्या आ रहा है देखिए आर, और यहाँ पर देखिए एक मिनट हमने इसको बढ़ाया था, एक ही बात है कैसे ही समझ लें। चलो मैं यहाँ और अच्छे से आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा स्पेस भी हम मेंटेन कर लेते हैं। देखिए पॉइंट ए पे ले लेते हैं, ये लीजिए ये है पॉइंट ए। इस पॉइंट ए पर आर को आप आगे बढ़ा दीजिए तो देखिए ये क्या हो जाएगा आर, और इस पॉइंट ए से इस डायरेक्शन में कौन जा रहा है देखिए पी, ये लीजिए इस डायरेक्शन में क्या है देखिए पी। और देखिए इसको यहाँ आप ट्रांसफर कर सकते हो। देखिए यहाँ एक पैरेललोग्राम हम बनाते हैं समांतर चतुर्भुज, तो इस तरह से अगर हम समांतर चतुर्भुज बनाएं तो ये भी क्या हो जाएगा देखिए ये भी क्यू हो जाएगा। तो यहाँ पर क्यू, ये दोनों पैरेलल हैं, पैरेलल है तो डायरेक्शन सेम है, डायरेक्शन सेम है। और देखिए यहाँ से बी से सी की लेंथ और ए से डी की लेंथ ये बराबर होती है। तो ऐसी कंडीशन में देखिए समांतर चतुर्भुज में हम ये क्यू वेक्टर है तो ये भी क्यू वेक्टर हो जाएगा। तो देखिए ए से इस डायरेक्शन में कौन जा रहा है देखिए क्यू जा रहा है। तो देखिए यही तो थ्योरम है और मैं आपको बता भी चुका हूँ, जब तीन बल त्रिभुज की भुजाओं के अनुदिश परिमाण व दिशा में व्यक्त किए जा सके तो तीनों बल क्या होते हैं, साम्यावस्था में होते हैं। और इसी डायग्राम को हम देखिए ऐसे भी हम देख सकते हैं और इसके बेस पर देखिए हम जस्ट कन्वर्स थ्योरम हम देखते हैं। ये वाली, ये कन्वर्स मैंने आपको बताया था कि एक बिंदु पर जब तीन बल क्रियाशील हो, इसी की तो एक पर्टिकुलर इसी की स्थिति है, इसी को हम इस तरह से ओपन फॉर्म में लिख सकते हैं। इधर P है, इधर Q है और इधर R है। R को हमने आगे बढ़ा दिया है तो इधर देखिए P की डायरेक्शन वही है और ये जो Q है ये हमने बिल्कुल इसी के इस तरह से देखिए यहाँ पर हम फोर्स को ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए जब भी बल त्रिभुज नियम का हम प्रयोग करेंगे तो इस तरह से हम ये क्यू वेक्टर है तो ये भी तो क्यू वेक्टर है, तो यहाँ पर देखिए तीन फोर्स इस तरह से आ गए और किसी बिंदु पर तीन बल अगर क्रियाशील होते हैं और इस पॉइंट को इक्विलिब्रियम कंडीशन में रखते हैं तो ये तीनों बल देखिए त्रिभुज की भुजाओं द्वारा भी व्यक्त किए जा सकते हैं। अब इससे ट्राइंगल बनाया जा सकता है। देखिए ये क्यू वेक्टर आप यहाँ ले लीजिए और आर वेक्टर को थोड़ा सा पीछे ले लीजिए तो ये ट्राइंगल बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसको ट्राइंगल फॉर्म में भी हम देख सकते हैं और ट्राइंगल से ये वाली फॉर्म भी हम देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कंडीशन इक्विलिब्रियम की है, साम्यावस्था वाली स्थिति है, जी जीरो क्यों होगा? हालांकि ये कॉमन सी बात है, डायरेक्ट आप लिखें, डायरेक्ट ध्यान रखें, साइड में लिखना है। तो यहाँ पर देखिए सपोज कीजिए ये P है और ये Q है, ये दो बल हैं। जब दो बल इस तरफ होंगे, एक इस डायरेक्शन में होगा, एक इस डायरेक्शन में होगा, तो इन दोनों का जो परिणामी बल होगा, देखिए दो बलों का जो परिणामी बल है वो समांतर चतुर्भुज नियम के अनुसार विकर्ण के अनुदिश होता है, जो डायगोनल होता है। तो यहाँ पर देखिए हम एक पैरेललोग्राम हम बना लेते हैं इस तरह से। तो यहाँ पर देखिए इसका जो डायगोनल होगा ये जस्ट इस तरफ आएगा, ठीक है। थोड़ा सा रफ डायग्राम है, समझ जाए। ये इधर P वेक्टर है, है ना, इधर P है, इधर Q है, तो यहाँ एक समांतर चतुर्भुज हम बनाएंगे, पैरेललोग्राम ये बना रखा है। वैसे इस R को हमने आगे ले लिया, तो यहाँ पर देखिए इस P और Q का जो रिजल्टेंट होगा वो इस तरफ होगा, डायगोनल के अलोंग, बता चुका हूं आपको। तो यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा रिजल्टेंट फोर्स, जिसे हम F से डिनोट कर देते हैं, क्योंकि R तो यहाँ पर तीसरा बल है, तो रिजल्टेंट फोर्स क्या हो गया, F। तो यहाँ पर देखिए इन दोनों का रिजल्टेंट तो ये हो गया। अब इक्विलिब्रियम कंडीशन के लिए क्या है, देखिए एक फोर्स ये है तो इसको भी तो बैलेंस करना जरूरी है, इन दोनों का इफेक्ट तो F में आ गया, ठीक है, ये दोनों अब खत्म हो गए। P और Q का रिजल्टेंट क्या हो गया, F, और यहाँ पर तीसरा फोर्स है R, इस R को बैलेंस कौन कर देगा, देखिए F बैलेंस कर देगा। तो यहाँ पर ये तीनों फोर्स क्या हो जाएंगे, इक्विलिब्रियम कंडीशन में हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं बताना चाह रहा था आपको जी जीरो, तो जी क्यों जीरो होगा, देखिए ये इस तरफ P है और इस तरफ Q है, तो ये जो R वेक्टर है इसको बैलेंस कर देगा F वेक्टर। तो देखिए रोटेशन कैसे होगा, इन दोनों का रिजल्टेंट इस तरफ है और R इस तरफ है, तो दो बल जब अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं तो फिर उनकी वजह से जो मोमेंट होता है वो तो जीरो होगा। मोमेंट कैसे हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जी जीरो होगा जब तीन बल साम्य अवस्था में होते हैं। वैसे भी देखिए साम्य अवस्था में तो देखिए जीरो होता ही है, लेकिन यहाँ पर हमने कौन सा केस लेके चले थे, देखिए हम ये वाला केस लेके चले थे। ए बी वेक्टर क्या है, यहाँ पर पी वेक्टर है, B C vector Q vector है और इस तरह से C A vector R vector है। तो यहाँ पर देखिए त्रिभुज नियम के अनुसार हमें इन तीनों बलों का रिजल्टेंट फोर्स क्या मिला, परिणामी बल यहाँ पर जीरो मिला। तो देखिए यहाँ पर परिणामी बल क्या है, जीरो है, और साथ में देखिए यहाँ पर रोटेशन नहीं होगा। जब तीन बल इस तरह से लगाए जाएं, एक इस तरफ, एक इस तरफ, एक इस तरफ, तो यहाँ पर देखिए ऐसी कंडीशन में रोटेशन नहीं होगा, ठीक है।
तो जी यहाँ पर जीरो होता है और जी जीरो है और आर भी जीरो है, रिजल्टेंट भी जीरो है और जी की वैल्यू भी जीरो है, तो फिर वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में होते हैं और यही हमें प्रूफ करना था, हैंस प्रूफ। अब देखिए यहाँ पर एक बात और हमें देखनी है, ये तो प्रूफ हो जाता है, एक स्पेशल केस और यहाँ पर देखना है। तो देखिए यहाँ पर एक स्पेशल केस हम क्या देखेंगे और इसी का हमें यूज करना है। वेक्टर फॉर्म तो देखिए इतनी यूजेबल नहीं है जब हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे, आपको तो केवल ये स्टेटमेंट यहाँ पर ध्यान रखने पड़ेंगे और एक मैथमेटिकल यहाँ पर देखिए एक रिलेशन होगा, वो भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर देखिए P किसके इक्वल है, इन तीनों से एक रिलेशन हम निकालेंगे। तो चलिए इसी को लेके मैं आगे बढ़ता हूँ, लिखें आप। देखिए यहाँ ए से बी की लेंथ पी के मैग्नीट्यूड के बराबर है, बी से सी की लेंथ क्यू के मैग्नीट्यूड के बराबर है और सी से ए की जो लेंथ है वो आर के मैग्नीट्यूड के बराबर है। तो तीनों बलों के जो परिमाण है त्रिभुज की भुजाओं की लंबाइयों के बराबर है। अब यहाँ पर देखिए अगर हम ए बी अपॉन पी की वैल्यू निकालें या फिर पी अपॉन ए बी निकालें, एक ही बात है। देखिए इससे आप पी अपॉन ए बी की वैल्यू आप निकाल लीजिए तो कितनी आएगी, देखिए वो वन आएगी। और इससे Q अपॉन बी सी की वैल्यू निकाल लीजिए और इससे निकाल लीजिए R अपॉन सी ए की वैल्यू। जब बल त्रिभुज नियम की हम बात कर रहे हैं, त्रिभुज की भुजाओं के अनुदिश तीन बल परिमाण व दिशा में निरूपित किए जा रहे हैं, तो फिर ए से बी की लेंथ पी के बराबर होगी, बी से सी की लेंथ क्यू के मैग्नीट्यूड के बराबर होगी और सी से ए की लेंथ आर के मैग्नीट्यूड के बराबर। और देखिए पी अपॉन ए बी की वैल्यू या क्यू अपॉन बी सी या आर अपॉन सी ए सभी की वैल्यू वन आएगी, तो ये तीनों क्या होंगे, बराबर होंगे। और ये आपको डायरेक्ट यूज करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, यही है बल त्रिभुज नियम, ट्रायंगुलर लॉ ऑफ फोर्सेज। ये सीधे सीधे हमें क्वेश्चन में अप्लाई करना है और देखिए अप्लाई करना भी कितना आसान है। यहाँ किस तरह का केस है, अगर हम केस की बात करें तो देखिए इस तरह का केस है। यहीं पे एक छोटा सा ट्रायंगल हम बना सकते हैं, ये ए था, ये बी था और ये सी था। इधर पी वेक्टर था, इधर क्यू वेक्टर और इधर आर वेक्टर। यहाँ वेक्टर की बात नहीं करेंगे, इधर पी है, इधर क्यू है और इधर आर है। ये देखिए तो एक त्रिभुज की भुजाओं के अनुदिश तीन बल इस तरह से क्रियाशील हैं, एक्टिव हैं, इधर P है, इधर Q है, इधर R है। तो देखिए ए बी के अलोंग कौन है, P, तो P upon A B. Q किसके अलोंग है, बी सी के अलोंग, और आर किसके अलोंग है, सी ए के अलोंग। तो देखिए जब भी हम कोई क्वेश्चन सोल्व करेंगे, एक ऐसा आ, कोई डायग्राम हमने बनाया, उस डायग उस डायग्राम में कोई ट्राइंगल आपने देखा, तो उस ट्राइंगल में देखिए अगर इस तरह की कंडीशन बनती है तो फिर आप सीधे सीधे ये लिख सकते हो। यही है देखिए ट्रायंगुलर लॉ ऑफ फोर्सेज, ये हमें ध्यान रखना है। बाकी तो देखिए प्रूफ तो हमने कर दिया है, और स्टेटमेंट आपको ध्यान रखने हैं, ये दो स्टेटमेंट। और देखिए यहाँ पर जब भी इस तरह का ट्रायंगल बनेगा, कोई भी डायग्राम हम बनाएंगे, देखिए बहुत सारे डायग्राम यहाँ पर बनाने हैं, वो डायग्राम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बनेंगे। जब हम डायग्राम बनाएंगे तो उस डायग्राम में देखिए इस तरह के केस बहुत सारे मिलेंगे। अब एक ट्राइंगल हमें चूज करना है, उस ट्राइंगल की तीन साइड्स के अलोंग हमें फोर्स वहां पर देखने हैं, फोर्स को सर्च करना है कि कौन सा फोर्स एक्टिव है। अब यहाँ पर देखिए तीन साइड के अलोंग अगर तीन फोर्स इस तरह से ए से बी की ओर, बी से सी की ओर, सी से ए की ओर, इस तरह से अगर तीन फोर्स हमें मिल जाएं तो देखिए वहां पर क्या होगा, वहां पर हम ये वाला रूल हम अप्लाई कर सकते हैं। यही है बल त्रिभुज नियम। जब हम क्वेश्चन सोल्व करेंगे तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में हमारा क्या टारगेट था, देखिए हमारा टारगेट था कि जब एक बॉडी पर तीन फोर्स एक्टिव होते हैं, तीन बल क्रियाशील होते हैं और बॉडी साम्यावस्था की स्थिति में होती है, इक्विलिब्रियम कंडीशन में। तो देखिए एक कॉन्सेप्ट तो पिछले वीडियो लेक्चर में बताया था, तीनों फोर्स एक ही पॉइंट पे मिलते हैं या फिर वो पैरेलल होते हैं। एक कॉन्सेप्ट वो ध्यान रखना, और साथ में हम इन कॉन्सेप्ट का भी हम यूज कर सकते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, आज की इस क्लास में देखिए ये हमने देख लिया है, और देखिए बल त्रिभुज नियम भी हमने देख लिया है। तो देखिए नेक्स्ट क्लास में हमारा टारगेट रहेगा लामी प्रमेय और m-n theorem, ये दोनों क्या होती है, तो Lami's Theorem भी हमें देखना है, m-n theorem भी हमें देखना है, इसके कंसेप्ट को हमें डिटेल में समझना है और साथ में इन दोनों के प्रूफ भी हम देखेंगे। और उसके बाद देखिए साइन फॉर्मूला क्या होता है, कोसाइन फॉर्मूला क्या होता है, प्रोजेक्शन फॉर्मूला क्या होता है, ये सब मैं आपको बता चुका हूँ। और उसके अलावा देखिए इसमें ट्राइंगल के कुछ स्पेशल कॉन्सेप्ट हमें ध्यान रखना है, जिसमें ट्राइंगल में देखिए अंतः केंद्र, लंब केंद्र, परिकेंद्र और केंद्रक, इनके बारे में भी हमें समझना है। एक ट्राइंगल का देखिए जो सेंट्रोइड होता है, इन सेंटर, सरकम सेंटर और जो भी केंद्र हैं, है ना, जो भी सेंटर मैंने आपको बताए हैं, तो वो डिटेल में हम समझेंगे। तो चारों सेंटर के बारे में भी हमें देखना है। और इसके अलावा देखिए यहाँ पर ये दो रिजल्ट भी हम कल की क्लास में देखेंगे, इसके बाद जो भी नेक्स्ट क्लास होगी। तो देखिए स्टूडेंट्स, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, तो आज फिलहाल इतना ही हम देखेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। Thank you so much.